शूगर रोग को खतम करने का पक्का और परमानित इलाज है ये घ्रेलू नुस्खा नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज के समय में बिमारियां बढ़ती जा रही हैं आज के खानपान ने बिमारियों की संख्या को और भी अधिक बढ़ा दिया है आज हमारी जीवनशैली भी बहुत ही बदल गई है लोगों की संख्या से जादा तो बिमारियां ही बढ़ती जा रही हैं ये बिमारियां बुजूर्गों को ही नहीं बलकि बच्चों वे युवाओं को भी अपनी चपेट में ले रही हैं आज कई बिमारियां तो ऐसी हैं जो हर तीसरे व्यक्ति में देखने को मिलती हैं इनी में से एक है डायवटीज यानी मदमेका होना ये एक ऐसी बिमारी है जिसके कारण शरीर में दूसरी बिमारियां भी जनब देना शुरू कर देती हैं अगर diabetes को सही समय पर control ने किया जाए तो इसके कारण श्रीर के दूसरे अंग भी प्रभावित होते हैं और हमें दूसरी बीमारियों का भी सामना करना पड़ सकता है आईए थोड़ा सा diabetes के बारे में जान लेते हैं कि क्या होता है diabetes और ये कैसे किसी व्यक्ति को अपनी चपेट में ले लेती है diabetes एक ऐसी खतरनाक पीमारी है जो हमारे शरीर को धीरे धीरे खोकला कर देती है अगर ये एक बार किसी को हो जाए तो जीवन भर उसका साथ नहीं छोड़ती और व्यक्ति को ताउमर इसी के साथ जीना पड़ता है diabetes हमें तब होती है जब लीवर से insulin कम पैदा होने शुरू होता है या फिर लीवर से insulin पैदा ही नहीं होता और हमारे श्रीर में blood sugar का level बढ़ जाता है और हम diabetes की चपेट में आ जाते हैं आईए जानते हैं किस प्रकार diabetes जैसी बीमारी को कुछ हद तक कम कर सकते हैं आईरवेद एक ऐसा मंत्र है जो हर प्रकार की बीमारी को दूर करने की शमता रखता है इसके लिए हम आपको एक ऐसी आईरवेदिक ओश्दी के बारे में बताएंगे जो आपके लिए काफी फायदे मन्त होगी जिससे आप बिना किसी डॉक्टर दवाई के मधुमे का इलाज कर पाएंगे आईरवेद में ऐसे बहुत सी ओश्दिया हैं जो हमें बहुत सी बिमारियों से बचा लेती हैं इनी मेंसे एक है गिलोई इसे गिलोई की बेल भी कहते हैं ये हरे रंकी होती है जो दिखने में धागे के समान होती है डायवटीस के रोगियों के लिए इसे रामबान ओश्डी माना गया है गिलोई को आयरवेद में सबसे उत्तम ओश्डी के रूप में जाना जाता है ये कई प्रकार के रोगों को दूर करने की शमता रखती है गिलोई की सबसे अच्छी खासियत ये है कि ये जिस पेड़ पर चड़ जाती है उसके गुणों को अपने भीतर समा लेती है नीम पर चड़ी गिलोई को सबसे उत्तम माना जाता है आईए जानते हैं आप किस तरह गिलोई के सेवन से डायवटीस से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों आप गिलोई के रस का सेवन कर सकते हैं अगर आपका बलड शुगर लेवल बड़ा हुआ है और आप डायवटीस से पेडित हैं तब आपको गिलोई के रस का सेवन जरूर करना चाहिए इससे आपको काफी फाइदा मिलेगा डायवटीस में इसका रस अमरीत के समान माना गया है इसके लगतार सेवन से आपका बलड शुगर कंट्रोल में आने लगता है दोस्तों चाहे आपका बलड शुगर 300 हो या 400 हो वो भी इसके सेवन से कंट्रोल में आ जाता है और आप इस बिमारी से छुटकारा पा सकते हैं आप गिलोय के चुरण का भी सेवन कर सकते हैं इससे भी आपका बलड शुगर काफी कंट्रोल होगा चुरण बनाने के लिए गिलोय के तने को सुखा कर रख ले अब इसे पीस कर इसका बारीक चुरण बना ले अब इस चुरण का रोजाना एक चमच गरम पानी के साथ सुबह खाली बेट सेवन करें अगर आप रोजाना ऐसा करते हैं रोजाना गिलोय के चुरण का सेवन करते हैं तो इससे आपका बलड शुगर कंट्रोल में आ जाएगा और आपकी सालों पुरानी डायबटीस ठीक हो जाएगी जो आप ये डायबटीस को कंट्रोल करने के लिए महंगी से महंगी दुआया खाते हैं आप उनका भी सेवन करना छोड़ देंगे अगर आप रोजाना गिलोय का सेवन करते हैं गिलोय डायबटीस के रोगियों के लिए अमरित से कम नहीं है तो दोस्तों ये था डायबटीस को कंट्रोल करने का एक रामबान नुस्खा अगर आप भी इस बीमारी से पीडिक हैं और सालों से आपकी डायबटीस कंट्रोल नहीं हो पा रही तब आप गिलोए के इस मुस्खे का सेवन जरूर करें और अपने लिए फायदा उठाएं तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वे बैल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय से आती रहे धन्यवाद दोस्तों